Hello everyone, welcome to Ravi Aditi classes. Friends, आज का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो आपके current affairs से रिलेटेड है और टॉपिक का नाम है Grand Slam Tournament 2024। 2024 में हमारे सभी जो हैं ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट कंप्लीट हो गए हैं, जो कि चार चार टूर्नामेंट्स होते हैं। वहाँ से हमारे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं। यहाँ से किस तरह से हमारे क्वेश्चंस आते हैं, जैसे कि ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट का एडिशन आप लोगों से पूछ सकते हैं, लोकेशन पूछ सकते हैं कहाँ पे वो हुआ था, साथ ही में विनर्स में जैसे men single, women single, doubles, तो ये सारे हमारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो यहाँ से बन सकते हैं। शॉर्ट वीडियो रहेगी लेकिन काफ़ी इंपॉर्टेंट, काफ़ी इफेक्टिव वीडियो है। हमने कंटेंट इस तरह से आपके लिए प्रिपेयर किया है ताकि आप एक नोट्स की तरह पूरे को समझ सकेंगे। तो आइए इस इंपॉर्टेंट सेशन को शुरू करते हैं। जो भी आपके आने वाले एग्जाम्स हैं यहाँ से आपको क्वेश्चन देखने को ज़रूर मिलेंगे। सो ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट्स की बात करेंगे, कितने होते हैं ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट, वो कब कब खेले जाते हैं, कौन कौन से कोर्ट्स पर उनको खेला जाता है, सबसे पहले इसके बारे में हम बात करते हैं। तो चार हमारे देखिए फ्रेंड्स होते हैं ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट। सबसे पहला होता है ऑस्ट्रेलियन ओपन, सबसे स्टार्टिंग इसी से ही होती है, ये खेला जाता है हार्ड कोर्ट पर। तो ऑस्ट्रेलियन ओपन आप देख सकते हैं हार्ड कोर्ट पर खेला जाता है और ये हमारा जनवरी के मंथ में हो जाता है। सेकेंड उसके बाद आता है फ्रेंच ओपन, जिसे रोलैंड गैरोस भी कहते हैं। तो इस कंफ्यूज मत होना, कई जगह रोलैंड गैरोस के नाम से भी पूछ सकते हैं, कई जगह फ्रेंच ओपन भी आ सकता है। ये खेला जाता है क्ले कोर्ट पर, ठीक है, याद रखेंगे कौन से कोर्ट पर, क्ले कोर्ट पर इसे खेलते हैं और मई जून के टाइम पे ये टूर्नामेंट होता है। उसके बाद आता है विम्बलडन, तीसरा टूर्नामेंट होता है विम्बलडन, ऑल्सो इसे यूके ओपन भी कहा जाता है और ये टूर्नामेंट खेला जाता है ग्रास कोर्ट पर। और इस टूर्नामेंट की बात करें टाइमिंग, तो जून जुलाई का जो टाइम है उस टाइम पे ये होता है। सबसे आखिरी में जो ग्रैंड स्लैम होता है ना वो है यूएस ओपन। यूएस ओपन आपका देखिए अगस्त के टाइम पे रहता है, अगस्त सितंबर की स्टार्टिंग में कंप्लीट हो जाता है और ये हार्ड कोर्ट पर खेला जाता है। तो यहाँ पे पिक्चर्स से आप भी इसको थोड़ा सा याद रखते हैं। ऑस्ट्रेलियन ओपन देखिए हार्ड कोर्ट आपको दिख रहा है, सरफेस जो है इसका। रोलैंड गैरोस यानी फ्रेंच ओपन ये क्ले कोर्ट है, जो ऑरेंज कलर की मिट्टी सी है उसे क्ले कोर्ट कहते हैं। फिर उसके बाद विम्बलडन होता है ग्रास कोर्ट, घास वाला जो है, और यूएस ओपन भी हार्ड कोर्ट पर होता है। तो ये चार हमारे होते हैं ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट। यहाँ तक फ्रेंड्स क्लियर रहा है आपको। अब इनकी इस बार की अगर हम डेट्स की बात करें 2024 की कि कब कब हुए हैं ये टूर्नामेंट। ऑस्ट्रेलियन ओपन आपका 14 जनवरी से हुआ था 28 जनवरी तक। फ्रेंच आया था फ्रेंच ओपन जो कि 26 मई से हो लेके कब तक चला, 9 जून तक। Then Wimbledon हुआ जिसकी शुरुआत हुई थी फर्स्ट ऑफ जुलाई को, एंड हुआ था इसका 14 जुलाई। एंड लास्ट होता है यूएस ओपन जो कि 26 अगस्त से लेके हुआ था 8 सितंबर तक। तो ये हमारी इस बार 2024 की डेट्स हैं, कब कब कौन कौन सा टूर्नामेंट हुआ है।
इसके बाद देखिए ग्रैंड स्लैम के बारे में ना कुछ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, ये हमारे इंपॉर्टेंट भी हो सकते हैं, क्वेश्चन घुमा फिरा के यहाँ से बन सकता है। तो तीन चार इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, इनको थोड़ा सा हम लोग कवर करते हैं। पहला देखिए, with the exception of world war first and second and the 1986 Australian Open, all four grand slam have been played every year since 1905। जब पहला विश्व युद्ध और दूसरा विश्व युद्ध हुआ था और 1986 के ऑस्ट्रेलियन ओपन के अपवाद को छोड़कर 1905 से देखिए हर वर्ष जो है ये चारों के चारों ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट होते हैं, लेकिन जब world war first and second चल रही थी तब टूर्नामेंट नहीं हुए थे। इनमें से सबसे पुराना देखिए कौन सा टूर्नामेंट है, क्वेश्चन आ सकता है कि ग्रैंड स्लैम में सबसे ओल्डेस्ट कौन सा है, तो वो विम्बलडन है जिसकी शुरुआत हुई थी 1877 में। अगला पॉइंट देखिए, सबसे ज़्यादा ग्रैंड स्लैम जीतने का रिकॉर्ड किसके नाम पे है? तो सबसे ज़्यादा जो ग्रैंड स्लैम सिंगल्स टाइटल है वो नोवाक जोकोविच के नाम है। इनके पास 24 टाइटल्स हैं सिंगल्स में। और उसके बाद दूसरे प्लेस पे कौन है? Rafael Nadal. Grand slam tournament जीतने वाले ओल्डेस्ट प्लेयर कौन है? नाम याद रखना है रोहन बोपन्ना, इंडिया के प्लेयर हैं। सो ग्रैंड स्लैम का खिताब जीतने वाले ये सबसे ओल्डेस्ट प्लेयर हैं। क्वेश्चन आ सकता है, इसलिए ये पॉइंट्स भी यहाँ पे कवर करा रहे हैं। उसके बाद देखिए, पहले हमने जो बात करी थी वो मेंस में बात करी थी कि सबसे ज़्यादा जो है जीतने का रिकॉर्ड किसके नाम है, नोवाक जोकोविच। वहीं अगर हम फीमेल टेनिस प्लेयर की बात करेंगे, सबसे ज़्यादा सिंगल्स टाइटल किसने जीते हैं, तो फीमेल में सबसे ज़्यादा सिंगल्स टाइटल जीते हैं ऑस्ट्रेलिया की प्लेयर मार्गरेट कोर्ट ने। इनके पास में 24 ग्रैंड स्लैम टाइटल्स हैं उनके करियर में, तो सबसे ज़्यादा जीतने का रिकॉर्ड इन्हीं के नाम पे है। ग्रैंड स्लैम जो है अगर बात करें, ग्रैंड स्लैम जीतने वाले पहले इंडियन कौन हैं, तो फर्स्ट इंडियन जिन्होंने ग्रैंड स्लैम टाइटल जीता उनका नाम है महेश भूपति और इन्होंने जीता था ये टाइटल 1997 में। अब तक अगर हम ओवरऑल बात करें तो चार इंडियन टेनिस प्लेयर हैं जो कि अपने करियर में ग्रैंड स्लैम विजेता रहे हैं, जिन्होंने ग्रैंड स्लैम टाइटल जीते हैं। कौन-कौन है देखिए, लिएंडर पेस 18 बार इन्होंने जीता, महेश भूपति, सानिया मिर्जा और रोहन बोपन्ना। तो ये चार हमारे इंडियन प्लेयर्स हैं जिन्होंने अब तक अपने करियर में जीते हैं ग्रैंड स्लैम्स टाइटल। तो यहाँ मैंने आपको जो ये एक्स्ट्रा पॉइंट्स बताए हैं ना, ये ज़रूर याद रखिएगा क्योंकि यहाँ से आप लोगों से क्वेश्चन बन सकते हैं। जैसे कि आप लोगों से पूछ लेंगे सबसे पहले इंडियन कौन जिन्होंने ग्रैंड स्लैम टाइटल जीता, तो आपका आंसर रहेगा सिंपल महेश भूपति। या सबसे ओल्डेस्ट प्लेयर कौन है इंडिया में अगर बात करें तो इस तरह से क्वेश्चन जो है यहाँ से फॉर्म हो सकते हैं।
अब बात करते हैं कुछ Important Questions की और साथ ही साथ में सभी ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट्स के विनर्स की भी हम बात करेंगे। पहला क्वेश्चन देखिए, with his victory at the Australian Open 2024, who became the oldest male player to win a Grand Slam title ever? तो ऑस्ट्रेलियन ओपन में अपनी जीत के साथ में कौन सी ग्रैंड स्लैम खिताब जीतने वाले कौन है सबसे उम्र दराज पुरुष खिलाड़ी? तो मैंने आपको एक्स्ट्रा पॉइंट में भी बताया है, इनका नाम याद रखेंगे रोहन बोपन्ना। तो जो ऑस्ट्रेलियन ओपन हुआ था ना, उसमें रोहन बोपन्ना ने ना मेंस डबल्स में देखे टाइटल जीता। बात करेंगे इनके साथ में कौन थे, पहले हम कुछ और भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स डिस्कस करते हैं। ऑस्ट्रेलियन ओपन की बात करते हैं तो इस बार इसका हुआ था वन हंड्रेड ट्वेल्थ एडिशन, जो कि खेला गया था मेलबर्न पार्क ऑस्ट्रेलिया में। किस पे खेला जाता है ये? हार्ड कोर्ट पर खेला जाता है और इसकी शुरुआत कब हुई थी? 1905, 1905 में ऑस्ट्रेलियन ओपन की शुरुआत हुई थी। विनर्स की चलिए बात करते हैं तो देखिए मेंस सिंगल्स की बात करें, जिसे हम कहते हैं पुरुष एकल, मेंस सिंगल में विजेता कौन रही हैं? इटली के जेनिक सिनर। क्वेश्चन कैसे आएगा कि 2024 में ऑस्ट्रेलियन ओपन में मेंस सिंगल टाइटल किसने जीता है? आंसर किसने जीता है? जेनिक सिनर ने। नेक्स्ट देखिए बात करेंगे वुमेन्स सिंगल की, तो वुमेन्स सिंगल यानी महिला एकल खिताब किसने जीता? तो फ्रेंड्स ये टाइटल जीता है आयरीना सबालेंका ने। मेंस डबल्स की बात करेंगे तो देखिए रोहन बोपन्ना इंडिया के प्लेयर और इनके जो साथ में कौन थे? मैथ्यू एबडन। तो इन्होंने ऑस्ट्रेलियन ओपन में जीता है मेंस डबल्स का टाइटल। तो आप लोगों से ना यहाँ से कोई भी क्वेश्चन आ सकता है, इसलिए आपको ये विनर सभी याद रखने हैं। अगला question, who has won the women single title of the French Open 2024? So French Open जो टूर्नामेंट हुआ है उसमें महिला एकल खिताब किसने जीता है? तो फ्रेंड्स ये टाइटल जीता है किसने? ईगा स्विएटेक ने। ठीक है, याद रखेंगे ईगा स्विएटेक विनर रही हैं वुमेन सिंगल की। अब फ्रेंच ओपन के बारे में थोड़ा सा बात करते हैं। फ्रेंच ओपन को रोलैंड गैरोस के नाम से भी देखिए इसको जाना जाता है और ये क्ले कोर्ट पर खेला जाता है। इस बार हुआ है इसका वन ट्वेंटी थर्ड एडिशन। इसकी शुरुआत कब हुई थी? तो फ्रेंच ओपन सबसे पहले खेला गया था 1891 में। ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट हो गए। अब चलिए कुछ विनर्स के नाम देख लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं मेंस सिंगल्स टाइटल किसने जीता है। फ्रेंच ओपन 2024 में मेंस सिंगल टाइटल जीता है स्पेन के प्लेयर कार्लोस एल्कराज ने।
अगले विनर्स देखिए कौन कौन है। मेंस डबल्स, तो डबल्स में टाइटल जीता है एल सल्वाडोर के मार्सेलो अरेवेलो और क्रोएशिया के मेट पाविक ने। वही बात करते हैं वुमेन्स डबल्स की, तो किसने जीता है टाइटल डबल्स का? विनर रही है यूएसए की कोको गॉफ और चेक से कैटरीना सिनियाकोवा। तो ये विनर्स रही हैं महिला युगल जिसे हम कहते हैं हिंदी में, या वुमेन्स डबल। तो ये हमारी बात हो गई है फ्रेंच ओपन टूर्नामेंट की। फ्रेंच ओपन के बाद विम्बलडन आता है। क्वेश्चन देखिए क्या है, who has won the women's single title of the Wimbledon 2024? So Wimbledon 2024 में महिला एकल खिताब किसने जीता है? तो इसमें विनर कौन रही हैं? Barbora Krejcikova. So Barbora Krejcikova winner रही हैं विम्बलडन ओपन में महिला एकल की। विम्बलडन जो चैम्पियनशिप है ना, ये सभी टूर्नामेंट्स में सबसे ओल्डेस्ट है और इस बार हुआ है इसका वन थर्टी सेवेंथ एडिशन और ये इसकी शुरुआत कब हुई थी? तो 1877 में खेला गया था सबसे पहले विम्बलडन चैम्पियनशिप। अब इसके बाद हम बात करेंगे विनर्स की। सो देखिए विनर्स में अगर हम बात करते हैं तो मेंस सिंगल के विनर कौन रहे? तो मेंस सिंगल जो जीता है तो इसमें विनर रही हैं स्पेन के कार्लोस एल्कराज। ठीक है, उसके बाद बात करेंगे मिक्स्ड डबल। मिक्स्ड डबल में देखिए कौन-कौन जो है वो विजेता रहे। सो इसमें विजेता रही हैं ताइवान की हस्की सू वेई और पोलैंड के जॉन जेलेंस्की। इसके बाद देखिए वुमेन्स डबल, वुमेन्स डबल यानी महिला युगल खिताब किसने जीता है? तो ये जीता है यूएसए की टेलर टाउनसेंड और चेक रिपब्लिक से कैटरीना सिनियाकोवा। मेंस डबल्स की बात करेंगे तो मेंस डबल में विनर रहे हेनरी पैटन जो कि ब्रिटेन के प्लेयर हैं और सेकंड है इनके साथ में कौन थे? हैरी हेलोवोरा, ये फिनलैंड के प्लेयर थे। तो ये विनर रही हैं मेंस डबल के। तो दोनों याद हो गए, वुमेन्स डबल भी याद रखिएगा और मेंस डबल भी। आइए फ्रेंड्स अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। Who has won men's singles and women's single titles of the US Open 2024? So देखिए जो यूएस ओपन हुआ है उसमें पुरुष एकल और महिला एकल खिताब किसने जीता है? सो, दोनों ही हमसे एक ही क्वेश्चन में पूछ लिए हैं। सो, सबसे पहले मेंस सिंगल की बात करें, वो जीता है इटली के जेनिक सिनर ने और वुमेन्स सिंगल टाइटल जीता है बेलारूस की प्लेयर आयरीना सबलेंका ने। तो ऑप्शन सी हमारा जो है यहाँ पे सही होगा। ये आप लोगों से अलग-अलग भी पूछ सकते हैं कि यूएस ओपन में मेंस सिंगल के विनर कौन है या यूएस ओपन वुमेन सिंगल किसने जीता, और यहाँ इकट्ठा पूछ लिया। तो अगर आप लिस्ट याद रख लोगे, सारे विनर्स याद रख लोगे, तो सिंगल्स पूछें डबल्स पूछें डजेंट मैटर, आप सभी का आंसर इजीली बता सकते हैं।
यूएस ओपन टूर्नामेंट की बात करती हैं, इस बार देखिए इसका एडिशन हुआ था one forty fourth edition, New York City में हुआ था ये और ये खेला जाता है हार्ड कोर्ट पर। कब इसकी शुरुआत हुई थी? तो यूएस ओपन की शुरुआत हुई थी 1881 में। ये तो बेसिक से पॉइंट हो गए। अब विनर्स की बात करेंगे तो सिंगल्स वाले तो मैंने आपको बता दिए हैं। अब अगर बात करें डबल्स में तो देखिए मेंस डबल्स टाइटल किस किस ने जीता है? दोनों प्लेयर ऑस्ट्रेलिया के हैं और इनके नाम है मैक्स परसेल और जॉर्डन थॉम्सन। तो ये दोनों विनर रही हैं मेंस डबल्स की। उसके बाद बात करते हैं वुमेंस डबल्स की, कौन-कौन विनर रही हैं? तो इसमें विनर रही हैं यूक्रेन की ल्यूडमिला किचेनोव और साथ ही में लातविया की हैं जेलेना ओस्टापेंको। तो ये विनर रही हैं वुमेंस डबल्स में। मिक्स्ड डबल की बात करेंगे तो दोनों प्लेयर देखिए इसमें इटली से हैं और इनके नाम हैं सारा ईरानी और एंड्रिया वसासोरी। तो ये दोनों विनर्स रहे हैं मिक्स्ड डबल में यूएस ओपन में। तो यूएस ओपन हमारा सबसे आखिरी टूर्नामेंट था। स्टार्टिंग ऑस्ट्रेलिया से होती है, देखिए ऑस्ट्रेलियन ओपन खेला जाता है एंड एंड जो होता है सबसे आखिरी जो ग्रैंड स्लैम खेला जाता है वो आपका होता है यूएस ओपन। तो यहाँ पे हमारे मैंने आपको सारे विनर्स बता दिए, सारे एक्स्ट्रा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बता दिए हैं फ्रेंड। सभी के क्वेश्चन कैसे आ सकते हैं ये भी मैंने आपको यहाँ पे सजेस्ट कर दिया है। तो यहाँ हमारा आज का ये short and important topic complete हो गया है। अब आज के टेस्ट क्वेश्चंस की बात करते हैं। तो पहला क्वेश्चन देखिए, Who has won the men singles title in Australian Open 2024? तो अभी ऑस्ट्रेलियन ओपन जो हुआ है 2024 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? ये फर्स्ट क्वेश्चन है। सेकंड क्वेश्चन देखिए, which edition of Wimbledon is played in 2024? So Wimbledon जो हमारा टूर्नामेंट है 2024 में इसका कौन सा संस्करण जो है खेला गया है? तो इसका एडिशन आप लोगों को बताना है। तो ये दो क्वेश्चन हमारे हो गए हैं टेस्ट क्वेश्चंस। इनके आंसर जो हैं आप लोग फ्रेंड्स मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। तो आज का हमारा ये मोस्ट इंपॉर्टेंट Sports का टॉपिक कंप्लीट हो गया। फ्रेंड्स अगर आप हमारी कोई भी ई बुक परचेज़ करना चाहते हैं तो उसके लिए आप हमारी वेबसाइट को ज़रूर विजिट करें, W W dot Ravi books P D F dot com. आपको यहाँ पे हमारी सारी जो है ई बुक्स मिल जाएंगे जिसमें आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिलेंगे आने वाले एग्ज़ाम्स के लिए। तो आप इसे इन सभी को यहाँ से बाय कर सकते हैं। तो आज का ये सेशन आप लोगों को कैसा लगा, आप अपना फीडबैक हमें ज़रूर दीजिएगा। अगर अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा। Thank you so much for watching this video.